दोस्तों, Xiaomi इंडियन मार्केट में अपना एक new smartphone Xiaomi 12 Lite 5G को बहुत ही जल्द लॉन्च करने जा रहा है और इस स्मार्टफोन का इंडिया में जो launch date है वो लगभग कंफर्म हो चुका है और इस video में बताएंगे कि आखिरकार ये इंडिया में कब लॉन्च होगा और साथ ही साथ इसका जो कंफर्म specification है वो भी लीक हो गया है और इस video में मैं बताऊंगा कि आखिरकार क्या इसका कंफर्म specification रहने वाला है, कितने प्राइस पे ये इंडिया में आखिरकार लॉन्च होगा ये भी बताएंगे। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। सबसे पहले इस फ़ोन के लुक एंड डिज़ाइन का बात करें तो ये फ़ोन दिखने में बढ़िया है, पीछे से ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ आएगा और पीछे में ये ग्लास बैक के साथ आने वाला है। तो मतलब लुक एंड डिज़ाइन में ये स्मार्टफोन दिखने में अच्छा होगा। वहीं इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले का बात करें तो इसमें 6.5 इंच का एक full H D plus AMOLED display मिलेगा, जिसका कि रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज का होगा। वहीं ये जो डिस्प्ले है ये H D R ten plus और डॉल्बी विजन के सपोर्ट के साथ आएगा और इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी दिया जाएगा। बात करें इस फ़ोन के कैमरा का तो इसमें 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलेगा और 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाएगा और 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा मिलेगा। वहीं सेल्फी कैमरा का अगर बात करें तो 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा और ये smartphone dual stereo speaker with Dolby Atmos के सपोर्ट के साथ ही आएगा। तो मतलब कि स्पीकर के मामले में बहुत अच्छा है और मल्टीमीडिया में बहुत शानदार होगा। वहीं ये स्मार्टफोन थोड़ा सा मतलब कुछ ज़्यादा ही स्लिम होगा, इस वजह से इस स्मार्टफोन में आपको तैंतालीस सौ एम एच का इसमें बैटरी दिया जा रहा है और 67 वाट के फास्ट चार्जर को ये सपोर्ट करेगा। बैटरी में ज़रूर थोड़ा सा कटौती किया जा रहा है, पैंतालीस सौ एम एच या पाँच हज़ार एम एच रहता तो ज़्यादा बेस्ट होता, लेकिन जैसा कि पता चल रहा है कि ये स्मार्टफोन थोड़ा मतलब स्लिम इसे बनाया जा रहा है, तो स्लिम बनाने के वजह से इसमें तैंतालीस सौ एम एच का ही बैटरी दिया जाएगा। वहीं इस स्मार्टफोन के अगर प्रोसेसर का बात करें तो इसमें Snapdragon seven seventy eight G processor दिया जाएगा, जो कि परफॉर्मेंस में ठीक ठाक है, बढ़िया है। वहीं इस फ़ोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाएगा और ये smartphone out of the box Android 12 के साथ आएगा। और वहीं इस स्मार्टफोन के अगर प्राइस का बात करें तो eight G B RAM one twenty eight G B का वेरिएंट वाले का प्राइस देखें तो इंडियन इंडिया में ये अप्रोक्स छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में लॉन्च होने का पूरा संभावना है। और शुरुआती टाइम में आपको इसमें हो सकता है इन स्टार्टिंग सेल में डिस्काउंट भी मिल जाएगा इस पर। तो वैसे ये सब specification जान के इस स्मार्टफोन के बारे में आप क्या सोचते हैं, अपना राय comment में दीजिएगा, आपको आखिरकार ये कैसा लगा। वैसे फाइनली लॉन्च होने के बाद ही पता चलेगा कि आखिरकार इस स्मार्टफोन का प्राइस कितना रखा जाएगा और ये स्मार्टफोन कैसा रहता है। इस स्मार्टफोन का असली सच जो है लॉन्च होने के बाद ही पता चलेगा। अभी तो सिर्फ इसका specification पता चला है, लेकिन specification देख करके लग रहा है कि अगर ये स्मार्टफोन चौबीस से पच्चीस हज़ार रुपया तक में मिलेगा तो एक अच्छा डील हो सकता है, मतलब एक अच्छा स्मार्टफोन बन सकता है लोगों के लिए। लेकिन अगर प्राइस ज़्यादा हो जाता है अट्ठाईस हज़ार, उनतीस हज़ार, तीस हज़ार, तो फिर बेकार ही हो जाएगा, क्योंकि उस प्राइस रेंज पे आई क्यू नियो सिक्स जो है मतलब बहुत तगड़ा वाला कंपटीशन अभी दे रहा है। और सेवन सेवेंटी एट जी प्रोसेसर के साथ ये स्मार्टफोन अट्ठाईस से उनतीस हज़ार में बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहेगा। तो ये एटलीस्ट डिस्काउंट ऑफर वगैरह लगा के अगर ये तेईस से पच्चीस हज़ार रुपया तक में मिलता है तो ठीक ठाक हो सकता है। वैसे देखते हैं फाइनली कि लॉन्च होने के बाद आखिरकार कितना प्राइस रहता है, डिस्काउंट ऑफर क्या मिलेगा, ये तो बाद में ही पता चलेगा।
और ये स्मार्टफोन इंडिया में जुलाई के लास्ट वीक में लॉन्च होने का पूरा संभावना है।
वैसे इस video में इतना ही। Thank you so much for watching this video.